तो ये गाइस आज हम डिस्कस करने वाले हैं gun combination in BR rank मतलब कि आपको कौन से दो गन को इस्तेमाल करना चाहिए। तो आज के वीडियो में मैं आपको तीन GUN COMBINATION बताने वाला हूँ। तीन GUN COMBINATION में सब जो भी सिलेक्ट करोगे एंड उसको अगर आप यूज करोगे तो आप आराम से BERMUDA RANK में भोकाल मचा दोगे। तो तीन GUN COMBINATION में डिस्कस करने वाला हूँ एंड जो पहले नंबर का GUN COMBINATION है वो इतना नेक्स्ट लेवल है कि आप उस गन को यूज करोगे तो आप बॉडी बॉडी भी एनिमी को इजीली मार दोगे। तो इसलिए नंबर वन GUN COMBINATION को जानने के लिए वीडियो में बने रहे। तो गाइस जैसा कि हम सबको पता है कि M four one A C eighty U M P वगैरह वगैरह गन की एबिलिटी को डिक्रीज कर दिया है, लेकिन जो गन्स कमजोर थी उनकी एबिलिटी को इंक्रीज भी किया है। Obviously M four A one A C eighty U M P वो सब ये वाली GUN COMBINATION में नहीं है, क्योंकि वो सारी गन को फ्री फायर ने खराब कर दिया है, तो इसलिए उस गन को यूज करना नहीं बनता है। तो ये वाला GUN COMBINATION बहुत ही घातक है, नया होने वाला है। आपने ऐसा GUN COMBINATION पहले कभी भी नहीं देखा होगा। एंड ट्रस्ट मी गाइस, आप इस GUN COMBINATION को यूज करोगे तो आप भी नेक्स्ट लेवल गेम प्ले करने लगोगे। एंड गाइस हमारी अगली video C S N gun combination के ऊपर होने वाली है, तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए। तो फिलहाल तो इस वीडियो की बात करते हैं, तो जिसने भी अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो थर्ड नंबर का GUN COMBINATION है Tommy plus Scar three chip. Update के बाद टॉमी गन की एबिलिटी को नेक्स्ट लेवल इंक्रीज कर दिया है। पहले भी टॉमी गन की गोलियां फास्ट चलती थी, लेकिन अपडेट के बाद तो और भी फास्ट चलने लगी। पहले क्या होता था कि टॉमी गन का अगर हेडशॉट लगता था तो एक या दो गोली हेड के ऊपर लगती थी, लेकिन अगर अब आप टॉमी गन से हेडशॉट मारोगे तो गोली उसके हेड के ऊपर चिपक जाएगी, मतलब चार पांच हेड इजीली लग जाएगी। कसम से मैं कह रहा हूँ कि मैं टॉमी से M ten fourteen three chip and कट्ठे वाले बंदे को मान लेता हूँ। स्कार थ्री चिप तो आपको पता ही है, लॉन्ग रेंज मिड रेंज में नेक्स्ट लेवल चलती है। एंड स्कार का एक एडवांटेज भी है कि स्कार की गोलियां एम फोर से ज्यादा फास्ट चलती है एंड उसका डैमेज भी एम फोर से ज्यादा होता है। एंड स्कार को आप विदाउट स्किन भी यूज करोगे तो भी वो नेक्स्ट लेवल चलती है। तो ये था हमारा थर्ड नंबर का combination Tommy plus Scar three chip. तो सेकंड नंबर का GUN COMBINATION है M P five three chip plus woodpecker. ओ भाई M P five three chip, M P five three chip के बारे में कोई भी इंट्रोडक्शन की जरूरत नहीं है। अब सबको पता है कि M P five three chip कितनी घातक एंड मक्खन की तरह चलती है। And M P five three chip को आप विदाउट स्किन भी एकदम अच्छी तरीके से यूज कर सकते हो एंड इसे आप एक सही डिस्टेंस में रहकर भी बंदों को मार सकते हो। एंड वुडपैकर, वुडपैकर का डैमेज सच में बहुत ही नेक्स्ट लेवल होता है एंड वुडपैकर इजीली हेडशॉट पकड़ लेता है। एक गोली हेड के ऊपर लग गई तो भाई काफी है वो। वुडपैकर एक हाई डैमेज गन है, आप बॉडी बॉडी भी नॉक कर पाओगे। तो ये था हमारे सेकंड नंबर का gun combination M P five three chip plus woodpecker. तो अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। तो अभी बारी है पहले नंबर के GUN COMBINATION की जो एकदम नेक्स्ट लेवल है, तो वो है M ten fourteen three chip plus O. M ten fourteen three chip, भाई साहब एम टेन फोर्टीन थ्री चिप का कोई भी जवाब नहीं है। एम टेन फोर्टीन का डैमेज तो नेक्स्ट लेवल होता ही है एंड अगर आपके पास थ्री चिप है तो उसकी रेंज भी बढ़ जाती है। एम टेन फोर्टीन थ्री चिप की दो तीन गोलियों से बंदा आराम से खत्म हो जाएगा। आज की डेट में एम टेन फोर्टीन को बीट करना बहुत ही मुश्किल है। ओ माई गॉड, ओक क्या चलती है जस्ट, मतलब आप थोड़ा सा भी ड्रैग करोगे तो आपका हेडशॉट लग जाएगा एंड ओक का हेडशॉट कसम से चिपक जाता है। ओक को फ्री फायर ने पहले से काफी ज्यादा इंप्रूव कर दिया है। इनफैक्ट मैं तो ओक को शॉर्ट रेंज में भी कई बार इस्तेमाल करता हूँ एंड ओक का डैमेज भी नेक्स्ट लेवल इंक्रीज कर दिया है। तो ये थे गाइस तीन GUN COMBINATION, आप तीन में से कोई भी इस्तेमाल कर सकते हो, आपको रिजल्ट हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेगा। एंड मेरी बात करें तो मैं इस्तेमाल करता हूँ M ten fourteen three chip plus AUG and आप कौन सा वाला इस्तेमाल करोगे कमेंट में जरूर बताना। तो I hope guys कि आपको वीडियो अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को भी आप जरूर से सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए मिलते हैं C S rank gun combination की वीडियो में।